आज दो फोर्मों की और से जो मोर्चा शुरू किया गया है उसको तेरवां दिन हो गया है जो शंभू और खनावरी पर लगा हुआ है और आज हम डबलू टीयो के मुद्दे के उपर विश्वपार सरस्था के उपर बात करेंगे हर बच्चा स्कूल चले हो सवेरा मिटे अधेरा एक नया भी आने पंजाब के सरकारी स्कूल विश्वस्तरिय सुविधाओं से संपन्न हो रहे हैं आप भी अपने बच्चे का दाखला जरूर कराएं बेहतर शिक्षा बेहतर परिडाम सरकारी स्कूल पंजाब कामान पिक किस तरह से खेती सेक्टर को विश्वपार संस्था परभावित करेंगी इसलिगे शंभू पर और खनावरी पर बड़े बुद्धी जीवियों को बुला कर इसमें आम किसानों से अपनी स्टेज से चर्चा होगी जो हमने मांग रखी है भार सरकार से भी भारत खेती सेक्टर को डबलू टियों से बाहर निकाले उनकी नीतियां किस तरह से प्रभावित कर रही हमें तो इसके उपर दोनों जो हमारे बौर्डर से हर्याना के साथ सटे हुए उनके उपर चर्चा करेंगे विचार चर्चा होगी शाम को फिर उसका निरना पीसी में सबके साथ सांजा किया जाएगा और कल 26 को हम लोग पूरे भारत को अहवान कर रहे हर गली कूच्चे गाउं में डबलू टियो और कार्पोरे के अर्थी फूक देहन किये जाने चाहिए कल सुभा 26 को और 26 को दुपाहर बाद हम लोग दोनों बौर्डरों के उपर 20 फूर से बड़े जो बड़े पुतले बनाएंगे उन पुतलों का देहन किया जाएगा 26 को और 27 को फिर दोनों फोर्म किसान मजदूर मोर्चा जिसमें मैं खुद काम करता है 100 से प्लस उपर अंब्रेला जूनिन है उनका ये केमम है और SKM नोन प्लिटिकल उनके उपर भी बहुत साज उनके पास बहुत सारी जूनिन वो 27 को दोनों अलग अलग हम लोग विचार चर्चा करेंगा 28 को दोनों मिलकर एक जोएंट चर्चा करेंगा 29 को फिर आगे का कारेकरम पूरे देश के शमक्ष रखा जाएगा और आज भी हम माननिय परधान मंतरी जी से मांग कर रहे हैं पिया आप आगे आए और जिस तरह का पूरे किसान मजदूर के उपर जबर हो रहा उसके उपर आप बोलिए आपका बोलना जरूरी है हर्यान में पचास हजार से अधिक अर्द सैनिक फोर्स क्यों लगाए जा रहे हैं क्या उसकी वज़ा है जिस तरह के परहार पूरी किसा लखर पे किये गया अंदोलन में भी बनाएंगे उसको बनाना चाहिए देश के किसान मजदूर का कर्ज मुक्त करना चाहिए इसी तरह से गन्ने का भाव जो है सी टू फिप्टी हंडड के साफ से मिलना चाहिए लखीमपूर खीरी जो बहुत बड़ा मुद्दा है जिसमें सब देश जानते किस से हमारे किसानों को गाड़ियों की नीचे रौंदा गया था उसका इंसाफ नहीं मिला अभी अजे मिश्रा टैनी जो माननी ग्रह राजमंत्री अभी भी मंत्री मंदल में बने हुए उनके उपर 120 B का पर्चा भी है अभी तो उसकी जाच के बारे में इतना देर होगी कोई निरने नहीं लिया गया सभी देश के किसान मजदूर के उपर इतनी बड़े देश भर में केस डले हैं दिल्लिया या चंडिगड में वह वापस नहीं लिए गया बहुत सा चोटा सा इशू था यह तो बड़ा इशू नहीं था इसी के सास्थ बिजली एक्ट 2023 सरकार ने बन लिए सेक्टर दे रहे हैं तो इससे फैदा नहीं होगा इसी के साथ पर्दूशन एक्ट पॉलूशन एक्ट से हम खेती सेक्टर को बाहर निकालना चाहते हैं और जब भी बरसात होती है औले पढ़ते हैं और कोई आग जनी हो जाती है हमारी फसलों का नुकसान हो जाता है ह हम कहते हैं आपने प्राइबिट कंपणियों के ऊपर भी खेती बीमा जो जना बनाई है फसलों की बीमा पर वो उससे तो लूट करते हैं अकेले माहरास्टर में ही 57,000 करोड कंपणियों ने प्रीमियम ले लिया कुछ नहीं दिया हर्याना के किसान हमारे साथ बैठे बोलते जब प्रीमियम लिया और जब हमारी फसले मर गई तो हमारा प्रीमियम वापिस कर गई हैं कंपणियों तो बहुत से सबूत पड़े सरकार अपने प्रीमियम खुद प्रीमियम सरकार बीच में खड़े सरकारी तोर पर फसलों का बीमा बने यह हमारी मांग है हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकोन को दबाए